Hello everyone, my name is Vardaan Garg and I welcome you all to Magnet Brains. So भाई Magnet Brains एक ऐसा प्लेटफॉर्म है जहाँ पे आपको किंडरगार्टन से लेकर class 12 तक हर कोर्स मिल जाएगा। You can ask for anything, you can ask for CBSE board, you can ask for state board, you can ask for NTSE, you can ask for Olympiads, you can ask for NCERT book या किसी भी फेमस ऑथर की बात करें कंसर्न सब्जेक्ट में, सारा कंटेंट आपको मिल जाएगा हमारे प्लेटफॉर्म पे, मतलब या तो हमारे यूट्यूब चैनल पे या फिर हमारी वेबसाइट पे या फिर हमारे ऐप पे, यहाँ मिल जाएगी आपको quality education and that too free of cost. Yes, you heard that right, free of cost. दो चैप्टर्स या दो वीडियोस की बात नहीं कर रहा हूँ, कंप्लीट कोर्स सेट की बात कर रहा हूँ। कंप्लीट कोर्स सेट आपको मिल जाएगा free of cost. All you need to do is come and learn from these videos. तो गाइस आज इस Video में हम क्या सीखने वाले हैं? तो यार आज इस Video में हम कवर करने वाले हैं web browser के बारे में। तो web browser के बारे में आज हम इस Video में सीखने वाले हैं, जानने वाले हैं कि क्या होता है web browser. अब web browser सुन के डेफिनेटली आप कहोगे सर web browser यार ये तो हम डेली यूज करते हैं, इसके बारे में तो हमें सब कुछ पता है। ट्रस्ट मी, सब कुछ आपको नहीं पता है web browser के बारे में। इस Video में डेफिनेटली आपको कुछ ना कुछ नया जानने को जरूर मिलेगा, क्योंकि आपके सिलेबस में web browser के बारे में डिटेल में बहुत ज़्यादा कुछ नहीं है, बट मैंने थोड़ा सा डिटेल बनाया है web browser के ऊपर, क्योंकि आपको वो चीज़ जाननी बहुत ज़रूरी है। बिकॉज यार आप कंप्यूटर, अगर कंप्यूटर की दुनिया में घुस रहे हो, नेटवर्किंग तो आपको आना ही चाहिए। नेटवर्किंग में ये जो बेसिक टर्मिनोलॉजीज है, web server, web page, web browser, website है ना, होस्टिंग वगैरह, इन सब के बारे में तो डिटेल में पता होना ही चाहिए, क्योंकि आगे आपको ये हेल्प ही करेंगे। तो हम web browser के बारे में आज डिटेल में जानेंगे। अगर कुछ भी नया टॉपिक आप इस Video में सीखो तो मुझे कमेंट सेक्शन में बताना कि आपने क्या नया सीखा और क्या चीज़ आपको पहले से आती थी। और कुछ भी नहीं सीखो कमेंट सेक्शन में वो भी बताना कि सर कुछ भी नया नहीं सीखा मैंने, ठीक है, that is also completely accepted. But अगर आपने कुछ नया भी नहीं सीखा तो यार एटलीस्ट रिवाइज तो कर लिया ना पेपर के लिए, क्योंकि ये कुछ ऐसे बेसिक टर्मिनोलॉजीज है जो पेपर में पूछी भी बहुत ज़्यादा जाती हैं, तो रिविजन आ जाए, हो जाएगा आपका। तो कमेंट सेक्शन में बताइएगा जरूर मुझे, ठीक है। चलिए तो फटाफट शुरुआत करते हैं। जैसे आप लोग को पता है कि भाई हमारा class 12th का computer science का फिलहाल एनसीईआरटी का टेंथ चैप्टर चल रहा है, विच इज computer networks. अभी फिर से मैं computer science बोलने वाला था, ठीक है, computer networks, जिसमें आज हम देखने वाले हैं वेब ब्राउजर्स के बारे में, ठीक है, कि क्या होता है भाई web browser. अब सुना तो सबने हुआ है, Mozilla Firefox, Chrome, Opera, Brave आ गया आजकल नया, ठीक है, फिर एज, माइक्रोसॉफ्ट एज, पहले इंटरनेट एक्सप्लोरर होता था, सबसे पहला नेटस्केप नेविगेटर सुना हुआ है। इतने सारे वेब ब्राउजर्स हैं, करते क्या है बेसिकली, क्या चीज़ है, वो आपको इस Video में समझ में आ जाएगा डिटेल में, ठीक है। बट ये टॉपिक स्टार्ट करने से पहले एक क्विक इन्फॉर्मेशन आपके लिए कि यार जैसे आप लोग को पता है कि हमारी दो कंपनीज हैं, एक है Magnet Brains, एक है पैबली। Magnet Brains हमारी एडटेक प्लेटफॉर्म है, पैबली हमारा सॉफ्टवेयर कंपनी है, और हमें कंटिन्यूसली डेवलपर्स की जरूरत पड़ती रहती है। तो यार अगर आपको लगता है कि आप वो स्किल्ड डेवलपर हो, आप में वो स्पार्क है, हमारे साथ एक रोलर कोस्टर राइड पे जाने के लिए तैयार हो, so apply here and it is very easy. All you need to do is mail us your resume at this email ID, which is magnetbrainsbhopal@gmail.com.
दो बातों को ध्यान रखेंगे कि रेज्यूमे का, रेज्यूमे में जो स्किल सेट है आपकी वो प्रॉपरली डिटेल्ड में मेंशन हो। दूसरा, जो आप मेल करोगे उसमें सब्जेक्ट में लिखिएगा application for developer role dash करके आपका नाम। ये हमें हेल्प करेगा आपकी एप्लीकेशन को फिल्टर आउट करने में, है ना। और अगर हम पाते हैं कि आपकी जो स्किल सेट्स हैं वो हमारी रिक्वायरमेंट से मैच करती है, then definitely we would contact you. So if you are ready, if you are excited, so go and apply है। Understood? Now coming back to the topic which is web browser. अब क्या है भाई web browser? So when we need, अब देखो एक बेसिक सी आइडिया बताता हूं मैं आपको। So when we need any kind of information, most of the time we get help from the internet definitely. अगर मुझे किसी भी टॉपिक के बारे में जानना है, ठीक है, तो मुझे क्या जरूरत पड़ेगी? इंटरनेट के बारे में जरूरत पड़ेगी, इंटरनेट की जरूरत पड़ेगी, है ना, तभी मैं ऑनलाइन किसी भी डेटा के बारे में जान सकता हूँ। एंड वी गेट इंफॉर्मेशन, और मुझे इंफॉर्मेशन मिल जाती है इंटरनेट मिलते ही। The internet provides us useful information easily. We use mobile phones, computers and tablets. आप कुछ भी यूज करो, मोबाइल्स करो, कंप्यूटर्स करो, टैबलेट्स करो, लैपटॉप्स यूज करो, इंटरनेट से कनेक्टिविटी लो और वहां से आपको डेटा मिल जाएगा। कितना आसान है? नहीं। But we can not get information by just only getting connected to the internet. सिर्फ इंटरनेट से कनेक्टिविटी करने से काम नहीं चलेगा। देखो इंटरनेट से कनेक्टिविटी तो इंपॉर्टेंट है। अब सपोज मैं लैपटॉप खोल के बैठा हूँ, कनेक्टिविटी है ही नहीं इंटरनेट से, कहाँ कुछ भी दुनिया से मैं कनेक्टेड हूँ ही नहीं, आसपास किसी से जब मैं कनेक्टेड नहीं हूँ तो डेटा कैसे मांगूंगा, इन्फॉर्मेशन मांगूंगा कैसे? तो इंटरनेट तो पहले सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। तो इंटरनेट मैंने कनेक्ट कर दिया, सपोज वाईफाई की मदद से, ईथरनेट केबल की मदद से, किसी भी तरीके से आपने वाईफाई कनेक्ट कर दिया, आप दुनिया से कनेक्ट हो गए। अब जैसे आप दुनिया से कनेक्ट हो गए तो क्या आप डायरेक्टली कुछ भी करके सर्च कर लोगे इन्फॉर्मेशन? क्या बोलोगे कंप्यूटर आपको आंसर दे देगा? नहीं ना। आपको क्या चाहिए? एक सॉफ्टवेयर चाहिए। उस सॉफ्टवेयर का ही नाम है web browser. We need a platform where we can search for our questions. तो क्या प्लेटफॉर्म जहां पे हम क्या कर सकें, सर्च कर सकें किसको, अपने क्वेश्चंस को। The platform that provides such kinds of services is called a web browser. इस प्लेटफॉर्म को ही तो web browser कहते हैं। ये प्लेटफॉर्म ही web browser है भाई, ठीक है। तो ये प्लेटफॉर्म ही है जो हमें प्रोवाइड करता है जो भी हमारी इंफॉर्मेशन चाहिए। तो भाई सिंपल सी कहानी, ये मेरा लैपटॉप है भाई, ठीक है, ये मेरी स्क्रीन है लैपटॉप की, ये उसका कीबोर्ड हो गया है ना, ये पे बना भी देते हैं आपके लिए थोड़ा सा, ठीक है, ये कीबोर्ड हो गया आपका। अब आपके में इंटरनेट कनेक्टिविटी तो है भाई, आप इंटरनेट से तो कनेक्टेड हो, ठीक है, ये आपका इंटरनेट है, आप इंटरनेट से तो कनेक्टेड हो, बट यहां पे आपको क्या चाहिए, एक प्लेटफॉर्म चाहिए।
और ये प्लेटफॉर्म ही क्या है? ये प्लेटफॉर्म ही है web browser. प्लेटफॉर्म ही क्या है? प्लेटफॉर्म ही है web browser. Clear? I hope this point is clear. ठीक है। Now the web browser is an application software to explore triple W. तो जो web browser है, जो web browser है वो क्या है? वो एक एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर है। क्या है? एक एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर है जो मैं यूज, अच्छा सिस्टम सॉफ्टवेयर एप्लीकेशन दो होते हैं ना, ये एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर है। तो एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर है जो हमें हेल्प करता है ट्रिपल डब्ल्यू को एक्सप्लोर करने के लिए। ट्रिपल डब्ल्यू क्या है? World wide web. World wide web मतलब सारे वेब पेजेस का कलेक्शन। तो पूरे वेब पेजेस को एक्सप्लोर करने में हेल्प करता है हमारी क्या? Web browser. It provides an interface between the server and the client. अब जैसे कि आप क्लाइंट हो, जैसे आप यूजर हो, ठीक है, आप क्या हो? क्लाइंट हो, है ना। अब यहां पे सपोज एक सर्वर पीसी है, क्या है? एक, एक सर्वर पीसी है यहां पे एक, ठीक है, ये एक सर्वर है, वेब सर्वर बेसिकली, जो हमने लास्ट वीडियो में सीखा है वेब सर्वर के बारे में। भाई अगर आपने वो वीडियो नहीं देखी, एक बार वो वीडियो देख के आइए, आपको वेब सर्वर के बारे में जानने को मिलेगा। वेब सर्वर अगेन आपके सिलेबस में नहीं है, बट आपको कुछ एक्स्ट्रा इन्फॉर्मेशन ही मिलेगी जानने को, तो एक बार देख के आओ। तो सर्वर है, अब सर्वर और क्लाइंट की बात है, तो अब सर्वर और क्लाइंट के बीच में एक इंटरफेस एग्जिस्ट करता है ना, मतलब आप एज अ ह्यूमन बीइंग यहाँ पे बैठे हुए हो, ठीक है, एज अ ह्यूमन यहाँ पे बैठे हुए हो, तो बीच में क्या चाहिए? एक इंटरफेस चाहिए ताकि ये सर्वर और क्लाइंट कम्युनिकेट कर सके। तो वो इंटरफेस ही प्रोवाइड करने का काम करता है। So it provides an interface between the server and the client and request to the client for web documents and for services. अब यही जो क्लाइंट, अब जो भी मेरे दिमाग में, मुझे सपोज Magnet Brains की वीडियोस देखनी है, तो मैं अपना आइडिया इसको दूंगा। तो अब ये जो क्लाइंट है, सॉरी ये जो इंटरफेस है, ये बेसिकली इससे मांगेगा, ठीक है, चीजें रिक्वेस्ट करेगा, सर्वर इसको प्रोवाइड करेगा इसकी चीजें, और फिर ये आपको प्रोवाइड करेगा। तो वो इंटरफेस है भाई बीच में, जो आपसे कोई भी चीज लेगा, आपका आइडिया लेगा और रिक्वेस्ट करेगा, एचटीटीपी रिक्वेस्ट करेगा सर्वर से, एचटीटीपी रिस्पॉन्स पाएगा सर्वर से, और फिर जो भी चीज आप डिमांड करें वो आपको प्रोवाइड कर देगा, ठीक है। So it works as a compiler to render HTML which is used to design a web page. अब ये कंपाइलर है जो रेंडर करता है एचटीएमएल को। अब ये बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है, क्या मतलब? तो देखो अब वेब सर्वर, अब वेब सर्वर हमने पुराने वीडियो में डिटेल में सीख रखा है, नहीं देखा है जाके देख के आइए। तो वेब सर्वर बेसिकली क्या करता है, वेब सर्वर, अब जैसे सपोज वेब सर्वर यहाँ पे इकलौता ये है, ये क्या है, एक वेब सर्वर है। अब ये वेब सर्वर अकेला नहीं है भाई, ये और डिवाइसेस से कनेक्टेड है अपने, जहां पे डेटा है, सपोज जहां पे क्या है, डेटा है। अब सपोज मैंने क्या किया, मैंने एज अ ह्यूमन बीइंग मैंने सपोज मुझे Magnet Brains की वीडियोस देखनी है, मुझे class 12th computer science का Chapter 10 computer networks तैयार करना है, कल पेपर है मेरा, ठीक है। अब कल पेपर है, अच्छे मार्क्स स्कोर करने हैं तो पढ़ना पड़ेगा, अब पढ़ना पड़ेगा तो कंटेंट फ्रीली कहाँ अवेलेबल है, Magnet Brains पे अवेलेबल है। तो मैंने यहाँ पे magnet brains डॉट कॉम डाल दिया है ना, वेबसाइट, वो खुल गई वेबसाइट, है ना। अब जो फाइनली, अब मैं लास्ट पेज पे आ जाता हूँ, बिल्कुल जिस पे वीडियो है लास्ट पेज पे आ जाता हूँ। अब ये बेसिकली पेज है, अब यहाँ पे जो वीडियो प्ले होने वाली है, ये वीडियो क्या है? ये तो डेटा है ना। तो सबसे पहले क्या है, डेटा फेच किया जाएगा। मतलब इस पर्टिकुलर पेज पे, एक पेज पे जो हम देखते हैं, ठीक है, इस पेज पे अलग अलग जगह अलग अलग चीजें लिखी हुई हैं। यहाँ पे कंटेंट का नाम लिखा हुआ है, यहाँ पे अलग अलग ऑप्शन आपके पास, यहाँ पे ऑप्शन हैं, फुटर है, बहुत सारी चीजें आपके पास, बीच में डेटा है, वीडियो। तो अब ये हर चीजों को फिट करने का काम कौन करता है? वेब सर्वर करता है। अब बेसिकली, बेसिकली क्या करेगा, वो फिट तो कर देगा, आपको मिल तो जाएगा, बट ये क्या मिलेगा, ये आपको एचटीएमएल के फॉर्मेट में मिलेगा। ये वेब सर्वर से जो आपको कंटेंट मिलेगा वो एचटीएमएल के फॉर्मेट में मिलेगा। अब एचटीएमएल अगर आपने डायरेक्टली देख लिया तो डर जाओगे। अगर देखना है तो इंस्पेक्ट खोल लो अपने किसी भी वेब पेज का, राइट क्लिक करके इंस्पेक्ट खोल लो, देख लेना एचटीएमएल में कैसी चीजें लिखी होती हैं, डर जाओगे देख के। बट आपको तो ब्यूटीफुल वे में दिखती है, तो वो ब्यूटीफुल वे में कैसे दिखती है? मतलब कि यहाँ से आपका सारा कंटेंट आ गया। अब यहाँ पे जो कंटेंट आया है इसमें बहुत लंबी चौड़ी कोड्स लिखे हुए हैं, कोड्स लिखे हुए हैं, बहुत सारे लंबे चौड़े लाइन से कोड्स लिखे हुए हैं लंबे चौड़े। बट ये ब्यूटीफुल इस फॉर्मेट में कि भाई आपका सपोज ये एक आ, पेज हो, यहाँ पे यूआरएल दिख रहा हो, यहाँ पे Magnet Brains लिखा हो, यहाँ पे वीडियो ओपन हो जाए, यहाँ फुटर है, ये सब कैसे डिस्प्ले होता है? तो बेसिकली ये web browser करता है। Web browser क्या करता है? Web browser ये कोड को लेता है, एचटीएमएल कोड को लेता है, है ना, और इसको कंपाइल करके, इसको कंपाइल करके ब्यूटीफुल वे में रिप्रेजेंट करने का काम करता है आपको। तो वो जो इंटरफेस है, जो ये काम कर रहा है, वही तो है web browser. तो बेसिकली web browser एक कंपाइलर के तरीके से काम करता है जो रेंडर करता है एचटीएमएल। अब इसको प्योर कंपाइलर नहीं कहेंगे, ठीक है, बट ठीक है, मतलब ये बिल्कुल उस प्रोग्रामिंग कंपाइलर के तरीके से काम नहीं करता, बट हम वर्ड यूज कर सकते हैं जो एचटीएमएल कोड को कंपाइल करके रेंडर करने का काम करे, प्रॉपरली आपको डिस्प्ले करने का काम करे, ब्यूटीफुल वे में, ग्राफिक्स के साथ, प्रॉपर अलाइनमेंट के साथ, प्रॉपर फॉन्ट्स के साथ, प्रॉपर डिजाइनिंग के साथ, वो है बेसिकली web browser. ठीक है, so it works. What works? Web browser works as a compiler to render HTML, which is used to design a web page. तो बेसिकली क्या आया, तो आपके पास जो भी वेब सर्वर है, वेब सर्वर ने सारा डेटा वेटा कलेक्ट किया, एक वेब पेज बनाया। वेब पेज ग्राफिक्स के फॉर्म में नहीं बनाया, उसने कोड के फॉर्म में बनाया। कोड के फॉर्म में फॉर्म में उसने वो डेटा जो है web browser को दे दिया। अब web browser वो सॉफ्टवेयर है जो उस पूरे कोड को कंपाइल करेगा, रेंडर करेगा। रेंडर करेगा मतलब प्रॉपर ग्राफिकल वे में रिप्रेजेंट करेगा, ठीक है, मतलब कुछ भी कमियां हैं उसको सही करेगा, सारे ग्राफिक्स लगाएगा, फॉन्ट्स एडजस्ट करेगा, अलाइनमेंट एडजस्ट करेगा और ब्यूटीफाई करके आपको दे देगा। तो जो आप बेसिकली web browser, जो आप कंटेंट देखते हो वो ब्राउजर की मदद से ब्यूटीफाई होकर दिखता है। पीछे तो भाई कोड चल रहा होता है। अगर वो भयानक सा कोड देखना है तो बस यही बता रहा हूं आपको, क्या करो, क्या करो, वेब पेज खोलो, कोई भी वेबसाइट खोलो, उस पर कोई भी वेब पेज पे जाओ, राइट क्लिक करो, वहां पे नीचे ऑप्शन आएगा इंस्पेक्ट का, उस इंस्पेक्ट पे क्लिक करो, राइट में वो कोड खुल जाएगा, ठीक है, बस देख के डरना मत कोड को, ठीक है, तो ये काम आप कर सकते हो। अच्छा, किस किस ने ये इंस्पेक्ट पहले कर रखा है मुझे कमेंट सेक्शन में बताओ। अगर आप लोगों ने ये जो इंस्पेक्ट वाला काम है पहले कर रखा है तो कमेंट सेक्शन में बताइए। और एक और काम आप लोग के लिए, मुझे इसका शॉर्टकट की भी बताइए। इसका शॉर्टकट की होता है ना इंस्पेक्ट करने का, एक किसी भी वेब पेज, सॉरी वेब पेज को इंस्पेक्ट करने का मतलब ये जानने का कि इसके पीछे कोड क्या लिखा हुआ है, इसका एक शॉर्टकट की होता है ना, मुझे कमेंट सेक्शन में बताइए वो शॉर्टकट की। ये आपका होमवर्क है, ठीक है। चलो आई होप ये चीज समझ में आई। Now, whenever we search anything on the internet, the browser loads a web page written in HTML. तो बेसिकली जब भी मैं इंटरनेट पे कोई भी चीज सर्च करता हूं तो मुझे वेब सर्वर से कोड्स के फॉर्म में कंटेंट मिलता है। Web Browser क्या करता है, उस कोड को रेंडर करके कंपाइल करके देता है, ठीक है। तो वही लिखा हुआ है, whenever we search for anything on the internet, the browser loads the sorry loads a web page written in HTML, including text, links, images and other, other items such as style sheets and JavaScript functions. इन सब के साथ, मतलब देखो बेसिकली जो HTML है, मतलब ये जो कोड HTML लिखा हुआ है वो HTML क्या करता है, वो HTML, अब ये चीज हम वेब पेज पे और डिटेल में समझेंगे। तो बेसिकली एक HTML क्या करता है, टैग्स अलाइनमेंट का काम करता है। उसमें हम टैग्स यूज करते हैं, मतलब हम ये कहते हैं कि यार ये एक सपोज वेब पेज है, ये एक वेब पेज है, अब इसमें कोई कंटेंट, जैसे मैंने लिखा सपोज हेडर टैग, तो हेडर टैग ये बता रहा है कि यार मुझे हेडर के फॉर्म में बनाना है। फिर मैंने पैराग्राफ टैग डाला तो मुझे बताना है कि इसको पैराग्राफ के फॉर्म में डालना है। तो कंटेंट किस तरीके से कहां पे जाएगा, किस कलर से जाएगा, क्या फॉन्ट यूज होगा, वो सब चीजें मैं HTML में बताता हूं। तो HTML एक तरीके से आप ये समझो, अगर एक वेब पेज की मैं बात करूं, एक बहुत बेसिक सा आइडिया, एक वेब पेज की अगर मैं बात करूं तो उस वेब पेज में, एक वेब पेज में अगर मैं कहूं कि भाई उसका स्केलेटन बनाना है, ठीक है, आप इमेजिन करो एक कार बना रहे हो, एक कार का जो स्केलेटन होता है बिल्कुल प्रॉपर स्केलेटन, वो हो गया आपका HTML। उसके अंदर फिर आपने पेंट कर दिया कलर पे, तो वो हो गया CSS, और उसमें आपने जैसे इंजन लगा दिया चलने के लिए, वो हो गया जावास्क्रिप्ट। मतलब एक पेज, एक पेज जिसमें इसका स्केलेटन की कोई चीज कहां जाएगी, कैसे जाएगी, कैसे रहेगी, कैसे डिस्प्ले होगी, ये हो गया आपका HTML, बिल्कुल बेस, बिल्कुल स्ट्रक्चर HTML। उसके बाद CSS इसमें मैं ऐड करता हूं उसको स्टाइल करने के लिए, फॉन्ट अलग-अलग टाइप के फॉन्ट्स यूज करने के लिए, डिजाइन यूज करने के लिए, उसके लिए CSS use करता हूं। जावास्क्रिप्ट मैं यूज करता हूं रिस्पॉन्सेज के लिए, ब्राउजर में रिस्पॉन्सेज, सपोज एरर आ गया कोई भी चीज, या फिर एक्सेप्ट हो गई ये चीज डिस्प्ले करने के लिए, तो जान लाने के लिए उस HTML, उस पर्टिकुलर वेब पेज को रिस्पॉन्स करवाने के लिए यूजर के साथ मैं यूज करता हूं जावास्क्रिप्ट का। समझ में आया? अब इसके अलावा जो यहाँ पे एक्चुअली में जो चीज है बेसिकली मैं वेब पेज में डाल क्या रहा हूं, कंटेंट लिख रहा हूं ना। अब कंटेंट हो सकता है टेक्स्ट के फॉर्म में हो, ऑडियो फॉर्मेट में हो, वीडियो फॉर्मेट में हो, इमेजेस हो, ग्राफिक्स हो, है ना, बहुत सारी कहानी हो सकती है डेटा के फॉर्म में, तो वो सब डेटा भी इसमें होता है। अब वही चीज हम यहाँ पे कह रहे हैं, whenever we search anything on the internet the browser loads the web page written in HTML including text, links, images and other items such as style sheets and JavaScript functions.
तो जो आपका वेब पेज है जो एचटीएमएल में लिखा हुआ है उसके अंदर टेक्स्ट होगा, लिंक्स होंगी, जो डेटा है, इमेजेस होंगे। अब ये सब क्या डेटा है? Text, links, images, videos, audios, ये सब डेटा है, है ना। And other items such as style sheet. अब स्टाइल शीट मतलब जो स्टाइल्स ऐड करने का काम करता है, अलग अलग फॉन्ट, अलग अलग फॉर्मेटिंग, सपोज आपका अंडरलाइन वगैरह हो गया, साइज वगैरह हो गया, बॉर्डर्स वगैरह हो गए, है ना, वो सब मार्जिन वगैरह हो गए, तो वो सब चीज़ ऐड करने का काम होता है। थीम हो गया, तो स्टाइल शीट से वो सब चीज़ ऐड होती है। बेसिकली यहाँ पे हम सीएसएस का यूज करते हैं, कास्केडिंग स्टाइल शीट्स का, कास्केडिंग स्टाइल शीट्स का। एंड जावास्क्रिप्ट फंक्शन, जावास्क्रिप्ट जो उसमें जान डालने का काम करती है, रिस्पॉन्सिव बनाने का काम करती है, उसको यूजर के साथ इंटरेक्ट कर सके वो काम। तो आई होप यहाँ तक कहानी क्लियर, कोई दिक्कत नहीं है, है ना। Web browser की यहाँ तक की कहानी पूरी क्लियर हो चुकी है, ठीक है। नाउ अब एक जो ब्राउजर है ना वो एक क्लाइंट प्रोग्राम है, ठीक है। जैसे अगर आपको याद हो वेब सर्वर में हमने ये चीज देखी थी कि जो web browser और वेब सर्वर का काम है ये क्लाइंट सर्वर की तरीके से काम करते हैं। उसी में ब्राउजर क्या है, क्लाइंट प्रोग्राम है। अब browser, browser is a client program as it runs on a user computer or mobile device and contacts the web server for the information requested by the user. अब बेसिकली क्या है यार, देखो मैं एज अ यूजर यहां बैठा हुआ हूं, ठीक है, यूजर मैं यहां पे बैठा हुआ हूं। अब मैं यहां पे ब्राउजर में कुछ भी डाल रहा हूं, ये मेरा web browser है। अब बेसिकली मैं अपने आप को तो अपना चेहरा तो दिखा नहीं रहा हूं, अपना नाम तो दिखा नहीं रहा हूं सामने वाले को। मेरी मेरी तरफ से बेसिकली रिप्रेजेंट कौन कर रहा है मुझे, web browser मेरा रिप्रेजेंट कर रहा है मुझे। तो बेसिकली इस web browser को मैं कह देता हूं क्लाइंट, मेरा एक आर्किटेक्चर में कहता हूं क्लाइंट। अब बेसिकली मैं मतलब एक्चुअली मैं क्लाइंट मैं हूं, मैं एज अ यूजर क्लाइंट हूं मैं, ठीक है, जो किसी सर्वर से किसी चीज से कोई रिस्पॉन्स मांग रहा है। जैसे सपोज मैं एज अ स्टूडेंट हूं, मैं क्लास इलेवेंथ का स्टूडेंट हूं, सॉरी class 12th का मैं स्टूडेंट हूं, मुझे computer networks पढ़ना है Chapter 10th, सपोज मैं एज अ सिचुएशन है। अब मैंने क्या कहा यार, मैंने एक रिक्वेस्ट करी मैग्नेट ब्रेन से कि भाई मुझे प्लीज ये वीडियोस प्रोवाइड कर दीजिए। तो मैं क्लाइंट हूं, बट मैं डायरेक्टली थोड़ी शो कर रहा हूं अपने आप को। मैं क्या कर रहा हूं, web browser पर जाके जा, जाके magnet brains dot com website search करो। तो मेरी तरफ से सर्च करने का काम कौन कर रहा है, रिप्रेजेंट कौन कर रहा है मेरे को, ये कर रहा है ना। तो उस पूरे आर्किटेक्चर में web browser क्लाइंट की तरीके से काम कर रहा है। बट ये मत समझिएगा web browser क्लाइंट है और मैं नहीं हूं क्लाइंट, नहीं, ये कंबाइंड एक तरीके से क्लाइंट हूं, मतलब मैं भी क्लाइंट हूं, मेरा web browser भी क्लाइंट है, मेरा web browser पूरा सामने वाले आर्किटेक्चर में मेरी तरफ से रिप्रेजेंट कर रहा है, वो क्लाइंट के तरीके से काम कर रहा है। अब बेसिकली जो web browser है, मतलब मैं जो हूं, मैं क्या चाह रहा हूं, Magnet Brains की वेबसाइट से वीडियोस चाह रहा हूं Chapter 10 computer networks का। तो अब ये कहां पर सेव्ड है, ये एक सर्वर पे सेव्ड है। किस पे सेव्ड है, सर्वर पे सेव्ड है, जिसको मैं कहता हूं वेब सर्वर। ये क्या है, एक वेब सर्वर है, जो सर्वर आर्किटेक्चर पे काम कर रहा है, ठीक है, जहां पे पूरा मेरा Magnet Brains का जो है वेबसाइट वगैरह डेटा वगैरह सेव्ड है। तो अब बेसिकली मेरी तरफ से मेरा Web Browser इस वेब सर्वर से क्या कर रहा है, या इस वेब सर्वर पे HTTP request दे, दे, भेज रहा है, है ना, HTTP request भेज रहा है। HTTP मतलब हाइपर टेक्स्ट ट्रांसफर प्रोटोकॉल, जिससे हाइपर टेक्स्ट मार्कअप लैंग्वेज में जो कंटेंट है वो आता है इसके पास। जो HTTP request ये भेज रहा है किसको, वेब सर्वर को, जो एक सर्वर के तरीके से काम कर रहा है, और ये सर्वर इन रिस्पॉन्स यहाँ पे इसको HTTP response भेजता है, HTTP response भेजता है Web Browser के पास, जो एक क्लाइंट के तरीके से काम कर रहा है और वो समझ पाता है कहानी। तो बस वही चीज है, ठीक है। So a web browser is a client program as it runs on a user computer और मोबाइल डिवाइस। अब बेसिकली जो Web Browser है कहां पे काम करेगा, ये यूजर के मोबाइल पे काम करेगा, या फिर लैपटॉप पे काम करेगा, या फिर पीसी पे काम करेगा, या फिर आपके टैबलेट पे काम करेगा, है ना। आजकल तो स्मार्ट वॉचेस पे भी काम करने लग जाता है, तो वो सब कहानी है, ठीक है। Mobile device and contacts the web server, और वेब सर्वर से बातचीत करेगा for the information requested by the user. The web server sends back the to the browser that displays, sorry, the web server sends the data back to the browser. अब जो वेब सर्वर है वो ब्राउजर को वापस से डेटा सेंड कर देता है HTTP response के फॉर्म में, है ना, to the browser that displays the result on internet supported devices. जो इंटरनेट, क्योंकि देखो डिस्प्ले कहाँ पे होगा, अब ब्राउजर को मिल तो गया है, ब्राउजर रन कहाँ पे होगा, ब्राउजर सिर्फ रन वहीं पर होगा जहां पे वेब या इंटरनेट सपोर्टेड है। सपोज ये डिवाइस है जहां पे इंटरनेट सपोर्टेड है, तो इस पे वो रिक्वेस्ट आ जाएगी और आप देख पाओगे कंटेंट को। On behalf of the user, the browser sends a request to the web server all over the internet by using HTTP. तो on behalf of the user, user के बिहाफ पे the browser, browser send करता है क्या, sends request to the web server. Web browser request send करता है वेब सर्वर को ऑल ओवर द इंटरनेट, पूरे इंटरनेट पे, by using HTTP hypertext transfer protocol. A browser requires a smartphone, computer और tablet and internet to work. बस Web Browser को चाहिए कि एक तो डिवाइस चाहिए, या तो वो स्मार्टफोन हो, या तो वो लैपटॉप हो, या तो वो पीसी हो, या तो वो टैबलेट हो। आजकल स्मार्ट वॉचेस भी सपोर्ट होती हैं, और इंटरनेट, है ना, और इंटरनेट, तो उस पर वो काम कर जाएगा, राइट। नाउ थोड़ी बहुत brief history about web browser. क्या, so the world wide web was the first web browser, है ना। अब वर्ल्ड वाइड वेब तो कहोगे सर वर्ल्ड वाइड वेब तो अलग चीज होती है, वर्ल्ड वाइड वेब तो बेसिकली सारे वेब पेजेस का कलेक्शन, हाँ था बिल्कुल, world wide web triple W सारे वर्ल्ड सॉरी सारे वेबसाइट्स वेब पेजेस का वेबसाइट्स का कलेक्शन है। बट सबसे पहले web browser का भी नाम वर्ल्ड वाइड वेब है। अब डेफिनेटली ये चीज तो नहीं पता होगी आपको, है ना, तो ये चीज तो कमेंट सेक्शन में लिख दो कि ये नई चीज पता चली कि सबसे पहले web browser का नाम है वर्ल्ड वाइड वेब। सबसे पहले web browser का नाम है world wide web, and which was sorry was the first browser. It was created by W3C director. Now what is W3C? So अगर आपको याद हो, और डायरेक्टर देखो कौन है, डायरेक्टर है टिम बर्नर्स ली। तो 1990 में टिम बर्नर्स ली ने क्या किया था भाई, आपका hyper text, hyper link, triple W, web browser, H T T P, H T M L, इन सब का कंसेप्ट निकाला था, ठीक है। अब इन्होंने उसी समय क्या बनाया था, कंसोर्टियम बनाया था, डब्ल्यू थ्री कंसोर्टियम, मतलब world wide web, W three W three C मतलब डब्ल्यू थ्री सी मतलब वर्ल्ड वाइड वेब कंसोर्टियम, ठीक है। मतलब एक ऐसा प्लेटफॉर्म जिसमें जो भी, जो भी लोग इंटरेस्टेड हैं इस पर्टिकुलर टेक्नोलॉजी में रिसर्च करने में, अपने आइडियाज देने में, डेवलपमेंट में, वो जुड़ जाए यहाँ पे। तो वो जुड़ गए। तो उसके जो डायरेक्टर थे जिन्होंने बनाया था, which was Tim Berners Lee 1990 में, ठीक है, इन्होंने ही सबसे पहला web browser बनाया जिसको नाम रख दिया इन्होंने वर्ल्ड वाइड वेब। अब अगर web browser का नाम भी वर्ल्ड वाइड वेब और एक नई चीज का मतलब टेक्नोलॉजी का नाम भी इंटरनेट के ऊपर जो यूटिलिटी है उसका भी नाम वर्ल्ड वाइड वेब रख दिया तो कंफ्यूजन हो जाएगा ना, तो इसलिए इसका नाम बाद में चेंज कर दिया गया। So later it was renamed Nexus, तो इसको बाद में नाम दे दिया गया Nexus, to avoid confusion caused by the actual world wide web. तो जो एक्चुअल वर्ल्ड वाइड वेब है ना यार, जिसमें वेब पेजेस का कलेक्शन है पूरा, जो यूटिलिटी है आपका इंटरनेट के ऊपर, उससे कंफ्यूजन ना आ जाए, तो इसीलिए इस web browser का नाम चेंज कर दिया गया, नेक्सस बन गया। बट सबसे पहले web browser world wide web, yes that is correct, ठीक है। उसके बाद the Lynx browser was a text based browser which was invented in 1992। फिर 1992 में नया web browser आया जिसको लिंक्स ब्राउजर कहते थे, और ये सिर्फ टेक्स्ट बेस्ड ब्राउजर था, मतलब सिर्फ टेक्स्ट सपोर्ट करता था, कोई ग्राफिक सपोर्ट नहीं करता था, कोई इमेज नहीं मिलेगी, कोई साउंड नहीं मिलेगा, वो सब काम था, ठीक है। It was not able to display graphical content, वो ग्राफिकल कंटेंट मतलब कि इमेजेस, वीडियोस, जीआईएफ्स, ठीक है, पिक्स, कुछ भी सपोर्ट नहीं कर पाया था, ना ऑडियो सपोर्ट कर पाया था। Although the first graphical user interface browser was NCSA Mosaic, ठीक है। तो सबसे पहला first graphical user interface browser कौन सा है, जीयूआई ब्राउजर। सबसे पहला जीयूआई ब्राउजर कौन सा है, so that is NCSA Mosaic, ठीक है। एनसीएसए मोज़ेक सबसे पहला आपका जीयूआई ब्राउजर है। It was the first most popular browser in the world which was introduced in 1993. 1993 में ये ब्राउजर आया, सबसे पहले इंट्रोड्यूस हुआ और सबसे ज्यादा फेमस हुआ, बहुत फेमस हुआ 1993 में ये मोज़ेक ब्राउजर।
In 1994 there were some improvements that occurred in Mosaic. अब ये जो मोज़ैक है, NCSA Mosaic है, इसमें कुछ इंप्रूवमेंट्स आए, है ना, इंप्रूवमेंट्स को कहा गया, बताया गया 1994 में, और फिर रिलीज क्या हुआ, and came to Netscape Navigator. अब नेटस्केप नेविगेटर के बारे में तो आपने सुना हुआ है, और ये भी सुना हुआ है कि नेटस्केप नेविगेटर सबसे पहला web browser है। नहीं भाई, ये सबसे पहला web browser नहीं है, ये सबसे पहला fully functional proper GUI based web browser है, ये कह सकते हो, बट सबसे पहला नहीं है, ठीक है। नेटस्केप नेविगेटर आप कह सकते हो सबसे पहला fully functional graphical user interface browser है, बट इससे पहले भैया इसके दादा परदादा एग्जिस्ट करते हैं। इससे पहले मोज़ैक है, इससे पहले आपका लिंक्स है, उससे पहले तो वर्ल्ड वाइड वेब है, इसका नाम नेक्सस है। समझ में आया? नेक्स्ट इज इन 1995। अब 1994 तक तो कहानी सही, अब 1995 में बहुत बड़ा रेवोल्यूशन आया जब आ, आपके आ, कौन थे हमारे माइक्रोसॉफ्ट भैया जो थे। अब माइक्रोसॉफ्ट के फाउंडर कौन भाई, मेरा नाम ही भूल गया माइक्रोसॉफ्ट के फाउंडर का, that is what Bill Gates, yes अब याद आ गया, बिल गेट्स। तो बिल गेट्स भैया ने 1995 में क्या किया, 1995 में विंडोज 95 निकाली थी। अब Windows 95 was packed with a lot of things, जिसमें माइक्रोसॉफ्ट ऑफिस था, जिसमें उनका ब्राउजर था, ठीक है। So in 1995 Microsoft introduce the Internet Explorer. Internet को एक्सप्लोर करिए भाई, इंटरनेट एक्सप्लोरर सबसे पहला web browser माइक्रोसॉफ्ट की तरफ से रिलीज किया गया 1995 में अपने विंडोज 95 में पैक करके। It was the first web browser developed by Microsoft. तो ये सबसे पहला ब्राउजर था जो माइक्रोसॉफ्ट ने डेवलप किया था in 1995, right. Now a research sorry a research project started on Opera. अब ओपेरा भी यूज करते हैं ना, अब ओपेरा पे अब 1995 की कहानी खत्म हो गई। उसके बाद फिर ओपेरा पे जो है क्या करा गया, एक रिसर्च प्रोजेक्ट स्टार्ट किया गया 1994 में। Later it was publicly introduced in 1996। तो 1996 में उसने पब्लिकली इंट्रोड्यूस किया गया, बट वो बहुत ज़्यादा फेमस नहीं हुआ उस समय। Internet Explorer was the hack, है ना, और इंटरनेट एक्सप्लोरर बिल्कुल अपने चरम सीमा पे था, है ना, बहुत ज़्यादा यूज होता था, बहुत ज़्यादा फेमस था। ओपेरा कहीं आगे मतलब इधर उधर स्टैंड ही नहीं करता था। और आज के समय में देखो, आज के समय पे इंटरनेट एक्सप्लोरर को छोड़ के बाकी सब यूज़ करते हैं। अब बल्कि इंटरनेट एक्सप्लोरर एज बन चुका है, उसके बारे में भी बताऊंगा मैं यहाँ पे, ठीक है, बट उसको छोड़ के बाकी सब यूज़ होता है <laughs> राइट। चलो, सो उस समय 1995 के समय में भाई जो पूरा इंडस्ट्री को रूल कर रहा था वो माइक्रोसॉफ्ट कर रहा था, इंटरनेट एक्सप्लोरर कर रहा था। 1994 में ओपेरा बना, 96 में रिलीज हुआ, बट उसको कोई पूछता नहीं, ठीक है। अब उसके बाद आया भाई एप्पल, मार्केट में आया Apple. Apple Safari browser was introduced in 2003। So 2003 में एप्पल ने अपना सफारी ब्राउजर निकाला। It was specifically released for Macintosh computers. So Macintosh computers जो एप्पल ने अपने कंप्यूटर्स निकाले उनको सपोर्ट करने के लिए उसमें जो web browser सपोर्ट होता है that was safari, जो इसने रिलीज किया था, किसने, एप्पल ने। फिर इन 2004 मोजिला इंट्रोड्यूस्ड फायरफॉक्स।
अब, अब इसकी खासियत यह है कि जो मोजिला फायरफॉक्स इतना जो फेमस हुआ है ना, उसका रीजन ये है कि इसका सक्सेसर वो बहुत अच्छा था। ये मोज़ैक का ही भाई है भाई, ठीक है। मोज़ैक पहले नेटस्केप नेविगेटर बनाया, नेविगेटर बना, फिर आया मोजिला फायरफॉक्स, ठीक है। So in 2004 Mozilla introduced Firefox, spiritual successor of Netscape Navigator. तो ये कहानी थी भाई मोजिला फायरफॉक्स की। फिर इन 2007, sorry, in 2007 a browser mobile, mobile Safari was released in as Apple mobile web browser. अब 2007 के आसपास क्या हुआ, आईफोन की, आ, जो फेमस होने लगा आईफोन्स, तो इसीलिए आईफोन्स के लिए निकाला गया मोबाइल सफारी और वो 2007 में बहुत ज़्यादा फेमस हुआ, ठीक है। The popular browser Google Chrome was introduced या वाज लॉन्च्ड इन 2008। तो जो गूगल क्रोम जो हम बहुत फ्रीक्वेंटली यूज करते हैं वो बहुत लेट रिलीज हुआ है 2000 के, 2008 के आसपास, ठीक है, Google Chrome. The fast growing mobile based browser Opera Mini was released in 2011। अब 2011 के बाद, मतलब 11 से जब ओपेरा मिनी आया तब से क्या हुआ, ओपेरा पे जो है, आ, सिग्निफिकेंस बढ़ने लग गया, क्योंकि मोबाइल्स में उन्होंने बहुत ज़्यादा तेज ग्रोथ ली, मोबाइल ब्राउजर्स में बहुत तेज ग्रोथ आई किसमें, आपके ओपेरा पे, ठीक है। अब क्योंकि मोबाइल इंडस्ट्री में बहुत तेज एकदम से ग्रोथ आई ओपेरा में, उन्होंने ये रियलाइज़ किया कि आगे भी जो, आ, क्या कहते हैं, अब जब लोगों ने ये फील करने लगे यार मोबाइल में ओपेरा बहुत अच्छा चल रहा है, तो उन्होंने ये सोचा कि यार इसको क्यों ना हम अपने लैपटॉप पे, मोबाइल पे, ये कंप्यूटर्स में चला के देखें, उसमें भी उन्होंने, उनको अच्छा परफॉर्मेंस मिला, तो वहाँ से ओपेरा ग्रो होने लग गया। मतलब 2011 के आसपास ओपेरा भी बहुत तेज़ी से ग्रो होने लग गया बिकॉज मोबाइल पे बहुत ज़्यादा तेज़ था। तो सिचुएशन ये थी उस समय आपके तीन मेन लीडर्स आ गए, सफारी, क्रोम और ओपेरा। अब क्या सिचुएशन थी, सफारी क्योंकि सिर्फ एप्पल डिवाइसेस में चलता था और एप्पल डिवाइसेस में सिर्फ सफारी ही चलाते थे लोग, तो सफारी एप्पल डिवाइसेस में रेस्ट्रिक्ट हो गया। अब जो ओपन सोर्स के नाम पे रिस्ट्रिक्शन बची या फ्री ब्राउजर के नाम पे जो चीज़ें बची वो थी आपकी ओपेरा और गूगल क्रोम। अब सिचुएशन ये थी कि यार Google Chrome was very good, was very good use कर रहे थे, बट लोगों ने पाया कि मोबाइल में गूगल क्रोम नहीं है, अच्छा नहीं चल रहा है, because Google Chrome was launched for, uh, laptops, for laptops, for PCs. Google Chrome इसलिए लॉन्च किया गया था। मोबाइल में गूगल क्रोम अच्छा परफॉर्म नहीं कर रहा था, मोबाइल में आपको ओपेरा ही था जो ओपेरा अच्छा परफॉर्म कर रहा था, Opera Mini basically. So Opera Mini mobile से बहुत ज़्यादा अच्छा परफॉर्म कर रहा था। तो उस सिचुएशन में ये पाया गया कि लोगों ने देखा चलो यार ओपेरा मिनी यहाँ अच्छा चल रहा है, हो सकता है इसका ब्राउजर बहुत ही अच्छा हो, लैपटॉप्स में, मोबाइल उस पर भी चला के देखते हैं कंप्यूटर्स में। तो उन्होंने लैपटॉप्स और कंप्यूटर्स में जब ओपेरा चलाया, उनको अच्छी परफॉर्मेंस मिली, तो वो लोग ओपेरा पे शिफ्ट हो गए। तो इसीलिए ऑडियंस ओपेरा की भी बनने लग गई और बहुत फेमस होने लग गई। साइमल्टेनियसली कुछ लोग मोजिला फायरफॉक्स को, जो उस समय बहुत ज़्यादा, क्योंकि नेटस्केप नेविगेटर उसका सक्सेसर था, ठीक है, तो मोबाइल मोजिला फायरफॉक्स को भी लोग यूज़ करते थे। तो बेसिकली उस समय तीन लीडिंग ब्राउजर्स आ गए, सफारी को हटा के, क्योंकि सफारी तो सिर्फ एप्पल के लिए था। तो तीन चीज़ों में ऑडियंस बट गई। पहले था आपका गूगल क्रोम, दूसरा था आपका मोजिला फायरफॉक्स और तीसरा था ओपेरा।
इंटरनेट एक्सप्लोरर तो गिनती में नहीं आता था, ठीक है। फिर फाइनली ये चीज़ रियलाइज करते हुए कि भाई हमारा Web Browser तो कोई यूज ही नहीं कर रहा है, माइक्रोसॉफ्ट ने एज ब्राउजर निकाला। इंटरनेट एक्सप्लोरर के अलावा एज ब्राउजर निकाला। अब कुछ लोगों को तो यही नहीं पता होगा एज ब्राउजर इंटरनेट एक्सप्लोरर से अलग है, है ना, तो ये, ये भी लिख देना कमेंट सेक्शन में कि नई चीज़ पता चली। तो माइक्रोसॉफ्ट ने एज ब्राउजर निकाला, एक नया ब्राउजर निकाला कहाँ पे, 2015 में, और फिर इसमें काफ़ी अच्छी चीज़ें आने लग गई, लोग यूज़ करने लग गए, मतलब बेटर था ये, इंटरनेट एक्सप्लोरर से बेटर था। तो कुछ लोग फिर अब एज को भी यूज़ करने लग गए, ठीक है, क्योंकि माइक्रोसॉफ्ट ने इसमें इंप्रूवमेंट्स करी थी। इसका एक बहुत स्पेशल फीचर है रीड अलाउड। तो अगर सपोज कभी आप एक पीडीएफ देख रहे हो, आपको उसको पढ़ने का इंटरेस्ट नहीं है, तो वहाँ लिख दो रीड अलाउड और अपना, अ, इंडियन एक्सेंट सेलेक्ट कर लो, और आपका ये रीड कर देगा आपका पीडीएफ को। तो बहुत अच्छा फीचर मुझे लगता है एज ब्राउजर का, तो उसके लिए मैं स्पेसिफिकली यूज़ करता हूँ माइक्रोसॉफ्ट एज, ठीक है, तो एज ब्राउजर उसलिए यूज़ करते हैं। तो ये था भाई एक brief history about your web browsers, ठीक है। और अब तो ब्रेव आ गया, अब तो ब्रेव बहुत ज़्यादा फेमस हो गया है, है ना, एड फ्री एड स्किप कर दीजिए, है ना, तो वो भी है। अब ब्राउजर्स में डेफिनेटली इंप्रूवमेंट आता रहेगा और बहुत स्कोप है इंप्रूवमेंट का। चलो now after this history of web browser के बाद नेक्स्ट है how do a web browser work. अब देखो वही बेसिकली वही काम जो अभी तक वेब सर्वर्स में हो रहा था वही कुछ यहाँ Web Browser में भी हो रहा है, ठीक है। So when a user enters something like magnetbrains dot com, ठीक है, in the browser, this request goes to a domain name server. अब जैसे ही सपोज किसी ने लिखा, आपको अपना आईपी एड्रेस तो लिखेगा नहीं, किसी को आईपी एड्रेस थोड़ी याद है, तो वो ऐसे यूआरएल लिखते हैं magnet brains डॉट कॉम के नाम से, ऐसे यूआरएल लिख दिया। अब ये यूआरएल ब्राउजर, अ, में लिखा गया। अब ब्राउजर ने क्या किया, रिक्वेस्ट किया डोमेन नेम सर्वर से, ठीक है। अब उससे क्या हुआ, इसको आईपी एड्रेस, इस नाम का आईपी एड्रेस मिल गया। आईपी एड्रेस मतलब एक तरीके से सर्वर की लोकेशन मिल गई। अब राउटर से होते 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 उस वेब सर्वर पे पहुंच गया जहां पर भी Magnet Brains होस्टेड है। अब उस Magnet Brains जो वेब सर्वर है और जो हमारा Web Browser, जो हमारा पीसी है, इनके बीच में कनेक्शन सेटअप हो गया, स्टैब्लिश कर लिया गया और फिर आगे सिचुएशन बढ़ी। The browser sends the user request to the server using an IP address which is described by the domain name server. तो डोमेन नेम सर्वर ने जो आईपी एड्रेस दिया था उसकी मदद से रिक्वेस्ट भेजी गई ब्राउजर के द्वारा, किसके लिए, कनेक्शन के लिए आईपी एड्रेस पे या फिर कोई भी वेब पेज जो भी चाहिए उसके लिए। Now the domain name server sends an IP address to the web server that hosts the website. ठीक है, the server sends the information back to the IP address which is, uh, defined by the browser at the time of the request. अब जब Web Browser ये रिक्वेस्ट कर रहा है वेब सर्वर को रिक्वेस्ट, क्योंकि Web Browser के पास तो आईपी एड्रेस है वेब सर्वर का, अब वेब सर्वर रिस्पॉन्ड कैसे करेगा? तो Web Browser जब भी रिक्वेस्ट या फिर जब भी कनेक्शन सेटअप कर रहा है, जब भी रिक्वेस्ट भेज रहा है वेब पेज के लिए, ये साथ में अपना आईपी एड्रेस भी भेज रहा है कि भाई मैंने यहाँ से, मतलब मेरे पीसी का आईपी एड्रेस यहाँ पे है, यहाँ से मैंने तुम्हें रिक्वेस्ट भेजी, वापस इसी पे देना है तुम्हें, इधर उधर मत चले जाना, ठीक है, मुझी को देना है तुम्हें वो रिक्वेस्ट लाके। तो वो अपना आईपी एड्रेस उसको प्रोवाइड कर देता है और वैसे ही उसके पास रिक्वेस्ट आ जाती है, मतलब रिस्पॉन्स आ जाता है बेसिकली।
So the server sends information back to the IP address which is defined by the browser at the time of request. The requested page may include links to other files on the same server like images for which the browser also requests the server. The browser gathers all the information requested by the user and displays on your device screen in the form of web pages. तो वेब पेज के फॉर्म में डिस्प्ले कर देता है। अब web browser ही है वो सॉफ्टवेयर डिवाइस जो बेसिकली क्या करता है, जो आपका कंपाइलर के तरीके से काम करता है, एक तरीके से आपका रेंडरिंग करने का काम करता है फाइल्स को, क्योंकि जो वहाँ से आ रहा है वो तो रॉ कोड है। अब कोड को ब्यूटीफुल ग्राफिकल फॉर्म में रिप्रेजेंट करने का काम करता है आपका web browser. अब बेसिकली ये क्या है, वेब पेज रिप्रेजेंट करता है। अब नेक्स्ट जो आपकी कहानी है वो है वेब पेज के ऊपर। तो जो नेक्स्ट Video है वो है focused on web pages only. मतलब नेक्स्ट Video में हम वेब पेजेस के बारे में पूरी कहानी सीखेंगे कि भाई क्या है वेब पेजेस, क्यों है वेब पेजेस, कितने टाइप के हैं, कैसे काम करते हैं, सब कुछ डिटेल में जानेंगे about your web page. Definitely आपके सिलेबस में बहुत कम दे रखा है, but again I am saying अगर आप कंप्यूटर इंडस्ट्री में उतर रहे हैं, नेटवर्किंग सीखना बहुत इंपॉर्टेंट है, और एटलीस्ट ये web server, web browser, website, web page, इन सब के बारे में तो डिटेल में पता होना ही चाहिए। कोई भी पूछे you must not be blank, ठीक है, नाक नहीं कटानी है हमारी, राइट। चलो, तो I hope यहां तक चीजें क्लियर हैं, है ना, ये चीज क्लियर हो चुकी है। तो अब वेब पेज के बारे में नेक्स्ट Video में हम जानेंगे, ठीक है, तो उसके लिए बने रहिएगा, है ना। और again I am reminding you, कुछ भी नया सीखा है web browser के बारे में इसमें तो कमेंट सेक्शन में लिखिए, कुछ नहीं सीखा है तो वो भी बताइए, आपका रिवीजन हो गया एक तरीके से, राइट। चलो now next slide. So next slide है भाई हमारी वेबसाइट, ठीक है, वेबसाइट पे भी आएंगे बट पहले वेब पेज। तो ये बेसिकली जो फ्रंट है ना, होम पेज, ये भी वेब पेज ही है। तो बेसिकली मैंने magnetbrains.com ये जो यूआरएल है ये सर्च किया तो जो सर्वर से कनेक्ट हो गया ये वेब पेज मेरे ब्राउजर पे लॉन्च हो गया था। तो भाई ये मेरा ब्राउजर ही है और मोस्ट प्रोबेबली ये गूगल क्रोम है, है ना, ये मोस्ट प्रोबेबली गूगल क्रोम ही दिख रहा है मुझे। तो गूगल क्रोम है ये web browser जिस पे मैंने यहाँ लिखा है। अब देखो यार, एग्जाम्पल देने की तो जरूरत नहीं ना, वेब ब्राउजर्स के एग्जाम्पल तो बहुत सारे आपने देख ही लिए, कितने, बहुत सारे भाई। नेटस्केप नेविगेटर से शुरुआत करो, नेटस्केप नेविगेटर, फिर मोजिला फायरफॉक्स, फिर एप्पल सफारी, फिर गूगल क्रोम, फिर मोजिला फायरफॉक्स, फिर ओपेरा, फिर ब्रेव, है ना, बहुत सारे भाई एग्जाम्पल्स, <laughs> मुझसे ज़्यादा आप लिस्ट कर दोगे, राइट। चलो इनके अलावा कुछ भी web browser से तो कमेंट सेक्शन में बताओ, ठीक है, जो आपको पता है। चलिए web browser में हमने magnetbrains.com खोल लिया, तो या तो डायरेक्टली आप क्या करो यूआरएल डाल दो www.magnetbrains.com, या फिर आप क्या करो, आप गूगल पे सर्च कर लो magnetbrains.com या Magnet Brains सर्च कर लो, जो पहली वेबसाइट आएगी उस पर क्लिक करोगे तो यहाँ लैंड कर जाओगे। तो ये हमारा होम पेज है। यहाँ पे आपके पास बहुत सारे ऑप्शन है, इसमें से आपको CBSE K to twelve English select करना है, CBSE kindergarten to class twelfth English medium select करना है।
ये पूरा क्लास पैलेट आपके पास है, इसमें से class 12th पे क्लिक करना है। तो अंडर दिस सेक्शन मतलब class 12th के लिए CBSE K to twelve English medium में Magnet Brains आपको जो जो कोर्सेज ऑफर करता है वो सब खुल जाएंगे। नीचे स्क्रॉल डाउन करो, सर्च करो Computer Science को, वॉच now पे क्लिक करो तो Computer Science के सारे वीडियोस खुल जाएंगे चैप्टर वाइज। किसी भी चैप्टर पे क्लिक करोगे उस चैप्टर की सारी वीडियोस खुल जाएंगी, किसी भी वीडियो पे क्लिक करोगे वो वीडियो प्ले हो जाएगी जिसमें प्ले पॉज का आगे पीछे स्पीड कंट्रोल, वॉल्यूम कंट्रोल सारे ऑप्शन हैं आपके पास, जिसकी मदद से आपको मतलब यहाँ पे आप पढ़ सकते हो। ऑल्दो यहाँ पे आपको कुछ और एक्स्ट्रा बेनिफिट्स भी हैं, यहाँ पे ऐसा नहीं है कि आपको डिस्ट्रैक्शन मिलेगा, इधर उधर की वीडियोस आपको डिस्ट्रैक्ट करेंगी, नहीं, यहाँ फोकस होकर पढ़ सकते हो। यहाँ आपको Magnet Brains का सारा कंटेंट मिल जाएगा, whether it be NTSE, Olympiad, CBSE board, state board, NCERT book या किसी भी फेमस ऑथर की बात करें कंसर्न सब्जेक्ट में, सारा कंटेंट आपको मिल जाएगा हमारे प्लेटफॉर्म पे, मतलब ये तो हमारे यूट्यूब चैनल पे या फिर हमारी वेबसाइट पे या फिर हमारे ऐप पे। यहाँ मिल जाएगी आपको quality education and that too free of cost. Yes, you heard that right, free of cost. दो चैप्टर से दो वीडियोस की बात नहीं कर रहा हूँ, कंप्लीट कोर्स सेट की बात कर रहा हूँ। कंप्लीट कोर्स सेट आपको मिल जाएगा free of cost. All you need to do is come and learn from these videos. Even एक अपडेट, आपको हमारे यहाँ पे कॉम्पिटेटिव एग्जाम्स मिल जाएंगे, आपको यहाँ पे आईआईटी जेईई मिल जाएगा, आपको यहाँ पे नीट मिल जाएगा, आपको यहाँ पे सीयूईटी मिल जाएगा, आपको यहाँ पे बैंकिंग एग्जाम्स मिल जाएंगे, और ये सब कुछ फ्री ऑफ कॉस्ट है, पेड नहीं है कुछ भी, सब कुछ फ्री ऑफ कॉस्ट है। और दो चैप्टर्स दो वीडियोस की बात नहीं कर रहा हूँ, कंप्लीट कोर्स सेट की बात कर रहा हूँ। कंप्लीट कोर्स सेट आप लोग के लिए फ्रीली अवेलेबल है। बस आपको करना क्या है, आपको आना है, वीडियोस देखने हैं, उनसे सीखना है, अच्छे डाउट्स पूछने हैं, कोई भी डाउट्स अगर आपको हैं डाउट्स पूछने हैं अलग अलग प्लेटफॉर्म्स में, प्रैक्टिस करनी है और अच्छे मार्क्स लाने हैं in your school exams, in your board exams, in your competitive exams. ठीक है, so all we want from you is your good marks. Okay, so guys, अगर आपको हमारी मेहनत अच्छी लग रही है, कंटेंट पसंद आ रहा है, वीडियोस अच्छी लग रही हैं, प्लेलिस्ट पसंद आ रही है, अगर आपको लगता है कि आप हर रोज़ हमसे कुछ नया सीख रहे हैं, अगर आपको लगता है कि आपको आपके एग्जाम्स में हेल्प हो रही है हमारी वजह से, सो हमारे साथ यानी कि Magnet Brains के साथ जुड़े रहिए, बिकॉज हम लाते हैं आपके लिए किंडरगार्टन से class 12 तक हर कोर्स फ्री ऑफ कॉस्ट, हर कोर्स में हम, हम आपके साथ हैं। सो वी एक्सपेक्ट आप भी हमारे साथ इसी तरीके से बने रहेंगे। ऑलराइट, मैं आपसे मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो में। Till then, good bye, thank you very much.